दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम आज की बात में हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं आपसे Karnataka के बारे में। Karnataka के बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो बहुत इंतज़ार जिस फैसले का किया जा रहा था वो बुधवार की सुबह आ गया। ये फैसला, इसको माना जा रहा है कि ये बहुत महत्वपूर्ण फैसला है और इसके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि यह एक संतुलन कायम करता है, संवैधानिक संतुलन। क्या वाकई संवैधानिक संतुलन इसमें है या एक स्पष्ट दिशा है? अगर दिशा है तो वो क्या है? अगर आप देखें तो आज का जो फैसला है उसमें कोर्ट ने ये कहा है कि कांग्रेस और जदयू(एस) के 15 बागी विधायकों को सदन की कार्यवाही में हिस्सा लेने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि उन बागी विधायकों पर उनके राजनीतिक दलों का अगर कोई व्हिप जारी होता है एचडी कुमारस्वामी सरकार के विश्वास मत के दौरान, तो वो व्हिप लागू नहीं होगा। और दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जो व्हिप होता है आमतौर पे वो जारी किया जाता है जब इस तरह के नाजुक मसलों पर कोई वोटिंग होनी होती है सदन में, चाहे वो सदन लोकसभा हो या विधानसभा हो। एचडी कुमारस्वामी सरकार जो गहरे संकट का सामना करना, कर रही है, क्योंकि कांग्रेस के 10 और 5 जो विधायक और हैं, इन सभी लोगों ने बगावत सी कर, कर दी है। ये मुंबई में लंबे समय तक रहे, अभी बताया जाता है कि कहीं आसपास आकर के ठहरे हुए हैं मंगलुरु में, ताकि जब भी उनकी ज़रूरत हो वो आ जाएं या जब ज़रूरत न हो तो न भी आएँ। कुछ लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, कुछ लोग आ, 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 बड़े मायूस हैं, खासकर कांग्रेस के जो मेन स्ट्रीम के विधायक हैं, क्योंकि उनको लगता है कि शायद शायद उनकी सरकार चली जाए। तो ऐसे दौर में ये जो फैसला आया है, ये मैं समझता हूं कि 15 विधायक जो हैं, जो बागी विधायक कहे जा रहे हैं, जो दल बदल आ, का आरोप जिन पर है, दरअसल उनके लिए बहुत बड़ी राहत है। इसलिए मैं मानता हूं कि अगर भारतीय जनता पार्टी के नेता Yeddyurappa साहब आ, या इन वकीलों की तरफ से जो एडवोकेट हैं, जो हमारे देश के पहले महाधिवक्ता रह चुके हैं, अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, रोहतगी साहब, मुकुल रोहतगी, उन्होंने बिल्कुल सही कहा है कि एक तरह से इस फैसले से ये साफ हो गया है कि 15 विधायकों को किस प्रकार वो वोटिंग करें ना करें, इसके लिए आप नहीं बाध्य कर सकते, यानी उन पर व्हिप लागू नहीं होगा। तो क्या हम ये माने कि जो दल बदल विरोधी विधेयक है, जो 1985 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया गया था टेंथ शेड्यूल में, क्या ये जो विधेयक है उसके जो ज़रूरी प्रावधान हैं, क्या इन पर लागू नहीं होता है? क्या इस फैसले से वो उसका जो रिलेवेंस है, क्या वो कम हो गया है या ख़त्म हो गया है? ये एक बड़ा प्रश्न है और मैं समझता हूँ कि इसकी व्याख्या जो बड़े कानून के जानकार हैं, जो न्यायविद हैं, जो व्याख्याकार हैं कानून के, वो समय समय पर भविष्य में भी करते रहेंगे, क्योंकि यह हिस्टोरिकल जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का। मैं समझता हूं कि इसकी सिर्फ Karnataka के प्रसंग में नहीं, बल्कि देश के अन्य स्टेट्स के मामले में भी, पूरे देश की, यहाँ तक कि संसद के संदर्भ में भी इसका उपयोग, इसका इसका इसकी व्याख्या, इसकी रिलेवेंस को लेकर बहुत सारे इंटरप्रिटेशन होते रहेंगे। इसमें एक जरूर बात कही है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कि स्पीकर साहब जो हैं वो स्वतंत्र हैं कि वो इस्तीफों के बारे में, इन सदस्यों के बारे में, इन सदस्यों के इस्तीफे पर वो उचित फैसला अपने ढंग से अपने समय पर लें, उसमें कोई हम हस्तक्षेप नहीं करते या हस्तक्षेप उन्होंने माना है कि कोर्ट को नहीं करना चाहिए। लेकिन अब दिलचस्प बात यह है कि आपने एक जगह तो कह दिया कि हस्तक्षेप नहीं, लेकिन दूसरी जगह आपने एक बड़ी रेखा खींच दी है और वो जो बड़ी रेखा आपने खींची है वो कुमारस्वामी साहब और स्पीकर, इन दोनों के जो स्पीकर रमेश कुमार, इन दोनों के जो वकील थे क्रमशः अभिषेक मनु सिंघवी और राजीव धवन, ये दोनों देश के बड़े नामी वकील हैं, बहुत जानकार हैं, संविधान के विशेषज्ञ हैं। इन दोनों ने जो दलीलें दी, उन दलीलों पर ऐसा लगता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह कन्विंस नहीं था। इसीलिए इस जजमेंट के बाद राजीव धवन ने इस फैसले पर काफ़ी हद तक अपनी एक तरह से असहमति या एक तरह से आ, एक तरह से असंतोष जताया और उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन अब देखना है कि कोर्ट इसको आगे किस रूप में देखता है, क्योंकि ये मसला मैं नहीं समझता कि यहीं तक सीमित रहेगा। अब देखना यह है कि इस कोर्ट के फैसले के बाद जब कल, क्योंकि कोर्ट ने कहा है कल ही Trust Votes हो, यानी विश्वास का मत पर जो फैसला है सदन में वो कल होना चाहिए, तो कल जो फैसला होगा उसमें निश्चित रूप से दलगत स्थिति जो Karnataka विधानसभा की है दोस्तों, वो कांग्रेस और जेडीएस के पक्ष में कतई नहीं रहेगी। क्योंकि अगर 15 विधायकों को माइनस कर दिया जाए जो सत्ताधारी दल के या सत्ताधारी मोर्चे के हैं, तो उनके 15 के जाने के बाद विधानसभा में मौजूदा सरकार अपना बहुमत नहीं साबित कर पाएगी, बशर्ते कि कोई उलटफेर अचानक रातों रात ना हुआ। और रातों रात उलटफेर की संभावना फिलहाल कम बताई जाती है, लेकिन भारत की सियासत में या किसी भी मुल्क की, खासकर इस तरह के मुल्कों की सियासत में हम किसी भी संभावना से इनकार नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद स्पीकर जो Karnataka विधानसभा के अध्यक्ष हैं आर रमेश कुमार, उन्होंने कहा है कि वो संवैधानिक जो उसूल हैं, जो संवैधानिक परंपरा है, उसके मुतल्लिक काम करेंगे। अब देखना है कि वो क्या काम करते हैं। क्यों? क्योंकि एक बड़ा उनके सामने जो प्रश्न था कि किस तरह, देखिए ये बात बिल्कुल साफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि सरकार से लेकर और स्पीकर तक सभी लोग एक इंतज़ार कर रहे थे। इंतज़ार ये कि एक माननीय सुप्रीम कोर्ट में भी ये सवाल उठा था कि अगर स्पीकर साहब के पास उन विधायकों के इस्तीफे पर फैसला लेने का वक्त था, यानी 6 जुलाई से 10 जुलाई के बीच में भी वो फैसले ले सकते थे, लेकिन फैसला नहीं हुआ, तो उसका भी इंटरप्रिटेशन ये किया जा रहा है कि शायद उन विधायकों के किसी संभावित फैसले का इंतजार किया रहा, किया जा रहा था। यानी पार्टी जो है वह भी कोशिश कर रही थी, यानी दोनों पार्टियां कांग्रेस और जेडीएस, ये दोनों कोशिश कर रही थी कि विधायकों को किसी तरह पटाया जाए, किसी तरह समझाया जाए। और यही वो आ, वजह है कि डी शिव कुमार जो पार्टी के प्रमुख नेता हैं कांग्रेस के Karnataka में और वरिष्ठ मंत्री हैं, वो मुंबई भी गए थे और मिलिंद देवड़ा के साथ वो उस होटल में मिलने गए, क्योंकि उन्होंने उस होटल में अपना भी कमरा, कमरा एक बुक करा लिया था, लेकिन उनको वहाँ के प्रशासन ने, खासकर पुलिस ने, होटल के अंदर घुसने ही नहीं दिया। और भारतीय जनता पार्टी चूंकि महाराष्ट्र में सत्तारूढ़ है, वहाँ पर सत्ताधारी दल है, इसलिए पुलिस ने ऐसा माना जाता है कि एक हुक्म के तहत ऐसा काम किया कि डी डी शिव कुमार जो काफ़ी बातचीत में, संवाद में अपने पार्टी नेताओं को संगठित करने के मामले में एक्सपर्ट माने जाते हैं, उनको किसी तरह उन बागी विधायकों से मिलने ही न दिया जाए। तो दोनों तरफ से कोशिशें हो रही थीं, एक तरफ से तोड़ने की, दूसरी तरफ जोड़ने की। तोड़ने वाले जाहिर है Karnataka की सियासी जमीन पर कामयाब होते नजर आए और जो जोड़ने की कोशिश कर रहे थे फिर से वो कमजोर नजर आए। जाहिर है उसके पीछे सत्ता का एक बड़ा आ, बड़ी वजह है, क्योंकि केंद्र की जो जो मौजूदा सत्ताधारी दल है वो भारतीय जनता पार्टी है। और अगर सदन की स्थिति देखा जाए तो हम सब जानते हैं कि चुनाव के बाद चूंकि किसी भी दल को अपने आप में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, BJP की सरकार पहले बनी थी जो कामयाब नहीं हुई, इस्तीफा देना पड़ा Yeddyurappa साहब को। तो Karnataka में एक गठबंधन ही सरकार चला सकता था, जेडीएस BJP की तरफ जाती तब वो चलाती सरकार, या जेडीएस कांग्रेस के साथ अगर गया तो उस कांग्रेस या जेडीएस में से कोई एक चलाता। तो जेडीएस को मुख्यमंत्री का पद दिए जाने के बाद Kumarswamy मुख्यमंत्री बने और उनके नेतृत्व में एक सरकार चली। लेकिन ऐसा लगता है कि एक मोर्चे की सरकार या गठबंधन की सरकार को चलाए चलाते रहने देने में रुचि ज़्यादा विपक्ष की नहीं थी और भारतीय जनता पार्टी लोकसभा का फिर से जनादेश पाने के बाद कर्नाटक में भी उसने प्रयास तेज कर दिया, खासकर Yeddyurappa जो उनके राज्य के नेता हैं, बड़े नेता हैं और माने जाते हैं कि वो सियासी खेल में, तिकड़म में भी काफ़ी सिद्धस्थ हैं। तो ये ले देकर स्थिति ये है कि इस वक्त विपक्ष की सरकारें जहां भी कमजोर हैं, खासकर संख्या के गणित में, खासकर दलगत स्थिति में, वहां वहां भारतीय जनता पार्टी के नेता कोशिश ये करेंगे कि उनको कैसे डिस्टेबलाइज किया जाए, तोड़-फोड़ के साथ कैसे वहां पर अपनी सरकार बनाई जाए। कर्नाटक को लेकर कांग्रेस और जेडीएस की चिंता यही है, खासकर कांग्रेस पार्टी की। क्यों? क्योंकि अगर विश्वास मत में एचडी कुमारस्वामी सरकार का पतन होता है, सरकार अगर बाहर जाती है, वो बहुमत अपना खो बैठती है जिसकी पूरी संभावना है, तो भारतीय जनता पार्टी बेंगलुरु में मिली इस कामयाबी के बाद मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी वो तमाम तरह के हथकंडे अपना सकती है और विधायकों की तोड़फोड़ का सिलसिला जारी हो सकता है, फिर से नए ढंग से शुरू हो सकता है। तो ये एक बड़ा राजनीतिक संकट है जिसको मैं राजनीतिक नज़रिए से आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूं। अब ये सवाल जरूर उठ सकता है कि अगर ये स्थितियां बनती हैं तो सुप्रीम कोर्ट का, माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो आज का फैसला है उसको किस रूप में सियासी हलकों में लिया जाएगा, ये एक बड़ा यक्ष प्रश्न है। और मुझे ऐसा लगता है कि कर्नाटक को लेकर जो मामला सुप्रीम कोर्ट में अभी आज उसका एक तरह से उस पर एक वर्डिक्ट आई है, ये अंतिम नहीं है। हो सकता है कि ट्रस्ट वोट के पहले या ट्रस्ट वोट के बाद, ट्रस्ट वोट तो खैर कुछ ही घंटों की बात है, लेकिन कुछ भी हो सकता है कि फिर से ये मामला न्यायालय में जाए, विधायकों की ओर से या दूसरे पक्ष की ओर से। ये सिलसिला शायद अभी जारी रहेगा। इन शब्दों के साथ आज की चर्चा का हम यही समापन करते हैं और अगली बार इस ट्रस्ट वोट के बाद क्या हालात बनते हैं इस पर हमारी नज़र रहेगी। इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।